हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। फर्स्ट टाइम विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। एक और दूसरा चैनल है FREE Stock Market Classes करके, आप चाहो तो इस चैनल को भी फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड कल के दिन की बात याद है, यस, इस चैनल के ऊपर एक इंपॉर्टेंट वीडियो आने वाला है, तो कल यहाँ पे रिमाइंडर सेट करके रख लेना, तो कल का वीडियो बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। एंड आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस है सबके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए, चाहो तो उनको भी कवर कर सकते हो। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो, ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं डिस्क्लेमर के साथ। जो भी Stocks मैं आपको बताने वाला हूँ वो स्टडी पर्पस के लिए, एजुकेशनल पर्पस के लिए, ब्लाइंडली जाके निवेश नहीं करना है। हाँ, डेफिनेटली कंपनियां फंडामेंटली स्ट्रांग है, डूबने के चांसेस बोलेंगे तो ना के बराबर है, बहुत ही उम्दा कंपनीज है। और ये कंपनीज मैं आपको क्यों बता रहा हूँ कि देखिए, बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं कि सर जब स्टॉक ऊपर जाता है तभी तो हम लोग बात करते हैं, बट जब नीचे आता है तो कोई बात नहीं करता। तो चलिए दोस्तों, बहुत बार मैं वैसे तो वीडियो बना चुका हूँ, ये कंपनियाँ चालीस परसेंट, पैंतालीस परसेंट, कुछ कंपनियाँ फिफ्टी परसेंट डाउन है अपने टॉप लेवल से। क्लियर कट आपके सामने बता रहा हूँ एंड वीडियो बना रहा हूँ। तो ये कंपनीज में अगर आप इन्वेस्ट करके लॉन्ग, देखिए लॉन्ग टर्म अगर आप नहीं रुकते हो ना तो कुछ नहीं होने वाला है। बार बार मैं आपको ये बहुत बार बता चुका हूँ कि अभी जाकर बीज रहोगे और एक्सपेक्ट करोगे कि कल के दिन ही ज़बरदस्त पेड़ यहाँ पे बड़ा बन जाए, उसके ऊपर फल फ्रूट यहाँ पे आना स्टार्ट हो जाएंगे, ये ख्यालों में होता है। हकीकत में आपको होल्ड करना पड़ता है, वरना मतलब देखा गया ना, पेशेंस चाहिए। ये तो आप लोगों ने थियोरिटिकली बहुत बार सुना होगा। सो वो एक्चुअल में पेशेंस रखना पड़ता है, वरना मतलब बोलते हैं ना, अच्छे अच्छे स्क्रिप्ट चुनकर भी आप बाद में पछताओगे कि अरे ये तो मैंने होल्ड किया था, म-, मतलब खरीदा था, होल्ड नहीं कर पाया, आज होल्ड करता तो इतना इतना पैसा बनता। तो ये चार Stocks मैं आपके सामने रखना चाहूँगा, तीन से चार Stocks, ज़रूर इनको स्टडी करना। ये सभी के सभी Stocks की खासियत बताता हूँ। ये बहुत ही वेल नोन मतलब ग्रुप से आप लोगों को जुड़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। एक कंपनी है जिसका नाम भी बहुत बड़ा हम लोग को देखने को मिल रहा है। Point number two, balance sheet, debt free companies है, कोई किसी के ऊपर कोई कर्जा यहाँ पे नहीं है। बैलेंस शीट देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। देन थर्ड पॉइंट की अगर मैं बात करूँ, बहुत अच्छे कंपनीज के नंबर्स देखने को मिल जाते हैं। कंसिस्टेंसी की मैं बात कर रहा हूँ, एक दिन की बात नहीं कर रहा हूँ। विराट कोहली अभी फटाफट आउट यहाँ पे हो गया तो इसका अर्थ ये नहीं कि वो लॉन्ग टर्म के लिए खराब प्लेयर है करके, राइट। तो ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए। तो चलिए अभी एक एक कंपनी को देख लेते हैं। पहली कंपनी तीन हज़ार छः सौ रुपये पे ये स्टॉक हम लोग को देखने को मिल रहा है। सबसे पहले मैं आपको इसके दर्शन करवा देता हूँ। एक साल में कितना है, लगभग उन्नीस से बीस परसेंट डाउन है, ठीक है। पाँच साल का डेटा देखोगे नो डाउट 157% के रिटर्न है, बट टॉप लेवल से देखिए कंपनी अब आपको अच्छी खासी गिरते हुए देखने को मिल रहा है कि नहीं, 38% ये देखिए रफली अगर आप कैलकुलेट करने जाओगे तो आपको 40% की से भी ज़्यादा की गिरावट देखने को मिल जाएगी। सो क्या ये कंपनी खराब हो गई नीचे आ गई करके? तो बिल्कुल भी नहीं। तो कंपनी कौन सी है? तो कंपनी का नाम है L T T S, L N T technology services limited. बहुत ही उम्दा कंपनी है, बहुत ही शानदार कंपनी है।
मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखेंगे तो 300 परसेंट के ज़्यादा के रिटर्न्स अभी तक शेयर होल्डर्स को उन्होंने कमा के दिए हैं, एंड वो भी कब से, 2016 से लेकर। सो 2016 से लेकर आप देख रहे हो ये जो इसका ड्रीम रन था, यहाँ से यहाँ कितना शॉर्ट टर्म का रन है देखिए, बहुत ही शॉर्ट टर्म का, 3-4 महीने के अंदर स्टॉक भाग गया। बट उसके पहले देखिए इतना होल्ड करना पड़ता है, जमेगा। बहुत सारे लोग बोलेंगे अभी हाँ, हकीकत में देखा गया ना एक डेढ़ दो साल मान लीजिए ये स्टॉक इधर का इधर ही रहा, बेच देंगे, बोलेंगे कि क्या घटिया स्टॉक है, हम तो फंस गए करके। आप फंसे नहीं हो, आपको पता होना चाहिए मार्केट के रूल्स है ये बेसिकली। रोज़ अगर मार्केट पैसा कमा के देता आपको तो हर कोई बच्चा बच्चा यहाँ पे आके इन्वेस्ट करके बैठ जाता। तो ये फैक्टर आपको पता यहाँ पे होना चाहिए। आप देख सकते हो कितने टाइम तक एक ही दायरे में कोई मूवमेंट नहीं, बट जब भागा तो ऐसा भागा ऐसा भागा कि दुनिया देखती रहेगी, राइट। एंड ओवरऑल रिटर्न देखिए इतना गिरने के बावजूद 300% के है। सो ये इतना लंबा चौड़ा भाषण क्यों? ये भाषण इसीलिए होता है दोस्तों कि अगर आप किसी भी शेयर को खरीदते हो, अरे मेरी बात छोड़िए, वॉरेन बफे जी का कोट है कि अगर आप किसी शेयर को 10 साल के लिए मतलब खरीदने का विचार नहीं कर रहे हो तो यस उसको 10 मिनट के लिए भी खरीदने का विचार मत करना। फिर साफ साफ बातें उन्होंने बोल के रखी, उनको भी पता है कि मार्केट है, अनसर्टेनिटी है। मार्केट में अगर कल कुछ हो गया, मान लीजिए अदानी ग्रुप से रिलेटेड कुछ अनबन वाली चीज़ें हो गई, मार्केट में प्रेशर आ गई, यही स्टॉक आपको और भी नीचे मिल सकता है, बट इसका अर्थ ये नहीं कि वो खराब है करके। तो ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए। बाकी पैरामीटर्स की बात करें, बैलेंस शीट देखिए, दो ढाई हज़ार करोड़, तीन हज़ार दो सौ करोड़, तीन हज़ार नौ सौ करोड़ के रिजर्व्स है। कर्जा देखिए, long term borrowing zero, short term borrowing zero, debt free company है दोस्तों, बहुत ही उमदा कंपनी है। एंड सिर्फ डेट फ्री इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि अच्छा है करके, ऐसे तो बहुत सारे पेनी स्टॉक भी डेट फ्री है। ये देखिए 600 करोड़ का कैश भी हम लोग को देखने को मिल रहा है। प्लस अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो कंपनी के क्लाइंट्स में बहुत बार आपको बोल चुका हूँ कि फॉर्चून 500 में से लगभग 60-70 कंपनियां इनके पोर्टफोलियो में हम लोग को देखने को मिल जाती है। And all over the globe हम लोग को इनका प्रेजेंस है, 25 प्लस कंट्रीज में ये काम करते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाती है। 296 ग्लोबल क्लाइंट्स हम लोग को देखने को वहीं पे मिल जाते हैं। सो ये डेटा तो पुराना है, अपडेट भी हो जाएगा। एंड ये देखिए 40,000 करोड़ का मार्केट कैप, मतलब मिड कैप है, राइट। एक डिसेंट टाइप का मिड साइज का मिड कैप हम लोग को देखने को मिल रहा है। बाकी की अगर हम लोग बात करें तो आप नीचे अगर आ जाते हो तो देखिए कंपनी का पीएनएल भी चेक कर लेना। थोड़ा फास्ट जाऊंगा अभी क्योंकि और भी स्टॉक्स है, 300 करोड़, 400, 425, 500, फिर नेक्स्ट साल 700, 750, 800, थोड़ा सा नीचे आ गया। देखिए 8 से 800 से कितना हो गया, 666। तो क्या कर दे, स्टॉक घटिया हो गया, निकाल दे, नहीं कम बैक देखिए 950 आ गया कि नहीं, फिर 1100। इसी को बोलते हैं अच्छे कंपनी। एवरेज परफॉर्मेंस देखना होता है दोस्तों, पर मैच परफॉर्मेंस देखने लग गए ना तो हर एक प्लेयर को कभी ना कभी बाहर निकलना पड़ेगा, राइट। तो ये पॉइंट भी आपको समझ में यहाँ पे आना चाहिए। देन अगर हम लोग नीचे आते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न देखिए, खुद प्रमोटर के पास 73% है, राइट। अगर आपको ये डर लगता है कि हमारा पैसा डूब गया तो प्रमोटर ही रास्ते पे आ जाएंगे, तो ये पॉइंट आपका। एंड प्रमोटर है कौन, लार्सन एंड टुब्रो। आपको क्या आंख बंद करके चलने की जरूरत है यहाँ पे बस। तो आप देख सकते हैं एफ I S D S भी देखने को मिल रहा है। बचा कितना, 25%, उसमें से भी पंद्रह टक्का तो इंस्टीट्यूशंस लेके गए। सो पब्लिक के पास देखिए बहुत ही कम हिस्सेदारी है। सो ज़रूर एल इस कंपनी को आप क्या कर सकते हो, पहली कंपनी है, स्टडी कर सकते हो। बहुत सारे इंपॉर्टेंट लर्निंग लेसन भी मैंने बताया, इसलिए पहले स्टॉक से रिलेटेड इतना ज़्यादा टाइम लगा। अभी हम लोग बाकी स्टॉक्स को फटाफट कवर कर लेते हैं। सेकंड कंपनी कितने पे है, 6680 के आसपास देखने को मिल रही है। कंपनी का नाम है टाटा लेक्सी। यस, टाटा लेक्सी की बात करें तो इसके पहले हम लोगों ने इसको 700 पे भी देखा था। देन उसके बाद लगभग 2 से ढाई हज़ार पे भी मैंने वीडियो बनाया था। अगर आपको वो पुराना वीडियो देखना है, अगर मुझे वो मिलता है, मैं लिंक ऊपर आई बटन पे दे देता हूँ, जाकर देख लेना। तभी टीसीएस बहुत फॉर्म में था, तभी मैंने वीडियो भी बनाया था, मुझे टाइटल भी याद है कि टीसीएस को छोड़ा, थोड़ा सा छोड़ दो, इस कंपनी को देखो। एंड तब 2000 पे था, वो 10,000 का हो गया। नो डाउट 10,000 का थोड़ी ना वहाँ पे जाके मतलब लॉकिंग हो जाएगा कि 10,000 के नीचे नहीं आएगा, आएगा, प्रॉफिट बुकिंग है, कभी ना कभी होगा। बट अल्टीमेटली 2000 किधर और देखिए 6 से 7,000 किधर, फ़ायदा है कि नहीं ओवरऑल। सो ये चीज़ें हम लोग को समझ में यहाँ पे आनी चाहिए। अगर एक साल का डेटा देखोगे तो गिरावट नजर आएगी। ये देखिए टॉप लेवल से देखिए, बाप रे बाप क्या गिरा है ये स्टॉक, मतलब 40-40% आप लोगों को गिरावट नजर आएगी। जो आप बोलते हो ना कि सर अभी तक बताया क्यों नहीं, ये देखिए 40% डाउन है। तो क्या ये स्टॉक खराब हो गया? बिल्कुल भी नहीं, बहुत ही लंबी अवधि का ये खिलाड़ी है। 5 साल का रिटर्न देखिए 567%, ऊपर से हाफ हो गया स्टॉक, स्टिल 567% के रिटर्न। तो ये चीज़ समझनी। और ये स्टॉक इसके पहले भी 60 टक्का गिरा था बीच में, मुझे आज भी याद है। अगर मैं एग्जैक्टली इसको कैलकुलेट करूँ, देखिए 57% डाउन था। कब की बात है, 18 से लेकर 20 तक। सो तभी भी यही बोलते थे, अरे सर आप तो बोलते हैं अच्छी कंपनी है, ठीक है अच्छी कंपनी मतलब ये थोड़ी कि रोज़ भागेगा, जिस दिन भागेगा उस दिन देख लेना। फिर बाद में रॉकेट की तरह भागा तो पहले तो हज़ार में मिलता था, नहीं खरीदा, फिर बाद में 10,000 में खरीदने के लिए रेडी हो गए। सो प्राइस देखकर नहीं चलना है, बिजनेस देखकर चलना। और बहुत ही इनका कमाल का बिजनेस है, इलेक्ट्रिक व्हीकल, आपको पता है ये बिजनेस मॉडल आगे जाके बहुत चलने वाला है। एंड इसी के चलते इनका तो घरेलू बिजनेस है, Tata motor, Tata power, Tata chemical तो अभी इसमें नहीं है, आउट हो गया, बट ये पूरा इकोसिस्टम है इनका। तो ज़रूर इसके बारे में भी आप चाहो तो विचार कर सकते हो। टाटा लेक्सी उमदा कंपनी है। देन अगेन बैलेंस शीट हज़ार, बारह सौ, पंद्रह सौ करोड़ के रिजर्व्स है। Long term borrowing zero, short term borrowing check कर सकते हो जीरो। एंड उसके बाद अगर हम लोग बात करें कैश एंड कैश इक्विवेलेंट कितना है, 600, 800, 950, तो बहुत ही ज़बरदस्त कंपनी है। और क्या चाहिए, अभी ऐसा थोड़ी कि नीचे नहीं आएगा करके। सो ये देखिए कितने का है मार्केट कैप, 40,000 करोड़ का मार्केट कैप है, राइट। 10 का फेस वैल्यू भी देखने को मिल रहा है। और थोड़ा अगर मैं नीचे यहाँ पे आ जाता हूँ, जिस सेक्टर में काम कर रहा है, राइट, उसमें भी ये नंबर 1 पे देखने को यहाँ पे मिल रहा है। मीडियम साइज की ये टेक्नोलॉजी वाली कंपनी है। Then L T T S भी आप देख सकते हो नंबर 3 पे ही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो एम्फेसिस से अच्छा मुझे तो एल टी टी एस यहाँ पे लगता है, ये तो मेरा पर्सनल ओपिनियन हो गया, आपने ब्लाइंडली कॉपी करने की जरूरत नहीं है। पी एन एल की बात करें तो चेक कर लेना, 30, फिर 21, फिर 75, फिर नेक्स्ट साल 100 पार किया 150, फिर 175, 240, 290। आप चेक कर रहे हो लगातार ग्रोथ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है, रुकने का नाम ही नहीं। कहीं ना कहीं तो जाके रुक ही जाएगा तो ठीक है, थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग हो ही जाता है, मार्केट को भी रीज़न चाहिए। एंड शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देख लेना। वैसे तो कोई चिंता की बात नहीं, टाटा ग्रुप है ना, तो टाटा ग्रुप थोड़ी ना अपनी कंपनी किसी के हाथ में जाने देंगे। फिर भी प्रमोटर के पास 44, एफ I S तेरह चौदह परसेंट, डी एस तीन परसेंट के आसपास, पब्लिक 38% के आसपास। तो ये पब्लिक बाद में क्यों आ जाती है? यस, हज़ार का था ना, अभी 10,000 हो गया है, तो बस अभी खरीद लेंगे 10,000 पे, तो ये 10,000 का 20,000 हो जाएगा। तो ये सोचकर यहाँ पे खरीद लेते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी करना नहीं है, कंपनी ओवरऑल लॉन्ग टर्म के लिए बढ़िया है। तो दो कंपनीज हो गए। तीसरी कंपनी दोस्तों एल एन टी माइंट्री, ये दोस्तों एल टी है, जिसको पहले एल एन टी इन्फोटेक हम लोग बोलते थे, बहुत ही ये भी कमाल की कंपनी है, यहाँ पे भी चेक कर सकते हो। हाँ, थोड़ा सा इसका चार्ट पैटर्न का इशू हो यहाँ पे हो रहा है, बट ये भी कंपनी टॉप लेवल से 50% डाउन है। सो यह बहुत ही उमदा कंपनी आप देख सकते हो, लाख लाख सवा लाख करोड़ का मार्केट कैप है, ये भी कभी भी निफ्टी फिफ्टी में यहाँ पे आ सकती है। बैलेंस शीट चेक कर लेना, 8,300 करोड़ के रिजर्व से अभी ये बढ़ चुका है बिकॉज ऑफ माइंट्री भी ऐड हो गया। फिर भी कर्जा देख सकते हैं, लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म बिल्कुल जीरो नजर आ रहा है। And cash and cash equivalent देख लेना कितना है, छः सौ साढ़े छः सौ, बहुत ही ज़बरदस्त है। देन अगर हम लोग एल एन टी माइंट्री की अगर हम लोग बात करें, ये तो ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं, थोड़ा नीचे आ जाते हैं। अभी ये कंबाइंड पी एन एल भी आप लोगों को देखने का यहाँ पे मिल जाएगा, कितना है 400, 500, फिर 900, ऐसे करते करते आप देखोगे 1000, 1100, 1500 करते फिर 2000, अभी 3500 तक ये आ चुका है। एंड शेयर होल्डिंग पैटर्न भी अगर हम लोग देखेंगे तो थोड़ा सा इसमें एडजस्टमेंट रहेगा, तो आप चेक कर सकते हैं। देखिए प्रमोटर 68% यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। एफ I S की बात करें 9%, डी I S बात करें 10.5%, पब्लिक की बात करें तो ग्यारह पर बारह परसेंट, साढ़े ग्यारह परसेंट के आसपास देखने को मिल रहा है। सो एल टी टी एस जैसी L N T Infotech and जिसका नाम अभी L N T Infotech Mindtree यहाँ पे हो चुका है, ये भी बहुत ही सुंदर कंपनी है। अगर आपका नज़रिया लॉन्ग टर्म का होगा तो, शॉर्ट टर्म का होगा तो ऑब्वियसली हर एक कंपनी आपको कभी ना कभी तकलीफ देती रहेगी। एंड आखिरी कंपनी की बात करूँ तो लिटरली आप मुझे पीटोगे, बहुत बार मैं बोल चुका हूँ इस कंपनी के बारे में, बट फिर भी बोलना बनता ही बिकॉज टॉप लेवल से अच्छा खासा सस्ते दाम में मिल रहा है तो क्यों अवॉइड करें। तो आप देख सकते हैं टॉप लेवल से 40-45% नीचे है डीमार्ट। अभी डीमार्ट के बारे में कितनी बार बोलूँ, राइट, बहुत ही उमदा कंपनी है सर। रिलायंस जियो यहाँ पे चल रहा है, रिटेल चल रहा है। सो रिलायंस रिटेल तो नंबर वन पे देखने को मिल रहा है, नो डाउट वो नंबर वन पे है, उसको कम्पीट करना किसी के बस की बात भी नहीं है। बट इसका अर्थ ये नहीं कि डीमार्ट बर्बाद हो गया करके सब कुछ ताला लगा दो। डीमार्ट से भी छोटे छोटे कंपनीज है बाजार में, तो उन्होंने तो धंधा ही बंद करना चाहिए, तो ऐसी बात नहीं है दोस्तों। सेकंड नंबर की कंपनी भी है, अच्छा परफॉर्मेंस दे रही है। रिजर्व्स की बात करेंगे तेरह तेरह हज़ार करोड़ के रिजर्व है, सेम चीज़, long term borrowing zero, short term borrowing zero. ये तो अभी आपका रट्टा हो चुका होगा, इतनी बार मैंने रिपीट किया है। आलतू फालतू स्टॉक को कवर करने से अच्छा अच्छे स्टॉक को कवर कर लेने का। सो 300 करोड़ का कैश भी है। देन एवेन्यू सुपरमार्ट दो से सवा दो लाख करोड़ का market cap, well deserve Nifty fifty player, right. बीच में इसके निफ्टी फिफ्टी के ऊपर थोड़ा खतरा आया था बिकॉज ऑफ अदानी के शेयर्स बीच में घुस गए थे बिना किसी प्रॉफिट के भी, बट चले जो असली प्लेयर होता है वो टिक जाता है, आपको पता ही है। तो यही चीज़ देखने को मिल रही है। पी एन एल देख लीजिए, साठ, नब्बे, वन सिक्सटी, दो सौ, ऐसे करते करते तीन सौ, चार सौ, छः सौ, आठ सौ, नौ सौ, तेरह सौ, देखिए तेरह सौ से बीच में थोड़ा सा हज़ार तक आया, क्या करें बेच दे, नहीं, कम बैक देखिए चौदह सौ आ गया, और बाद में ढाई हज़ार के करीब, सवा दो हज़ार करीब, ऑब्वियसली करोड़ की हम लोग बात कर रहे हैं। देन शेयर होल्डिंग पैटर्न कितना है प्रमोटर के पास, पचहत्तर परसेंट। प्रमोटर खुद अपनी कंपनी के शेयर्स देना नहीं चाहता। एफ I S D S देख लेना, बचा हुआ में से पंद्रह परसेंट उनके पास, पब्लिक के पास केवल नौ दस परसेंट के आसपास। सो ओवरऑल अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो ये चार कंपनियां फंडामेंटली बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है, राइट, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं। अगेन कहना चाहूँगा फंडामेंटली स्ट्रांग मतलब कभी गिरेगी नहीं, ऐसा थोड़ी ना आपके सामने है, चालीस पैंतालीस पचास परसेंट नीचे है, राइट। बट येस ये कंपनियाँ बाउंस बैक करने का दमखम रखती है। अपने अपने क्षेत्र में ये लीडर भी देखने को मिल रहे हैं, ऐसे नहीं कि अपने सेक्टर में नंबर टेन पे है, नंबर इलेवन पे है, नहीं बिल्कुल भी नहीं। टॉप फाइव टॉप थ्री में हम लोग को ये कंपनीज देखने को यहाँ पे मिल जाती है। एंड जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया दोस्तों, आप दुनिया के नंबर वन शेयर में भी क्यों ना इन्वेस्ट करो, अगर आप होल्ड नहीं करते हो, अगर आप पेशेंस नहीं रखते हो, भूल जाइए आपको बड़ा पैसा कभी मिलेगा। छोटा मोटा पैसा यहाँ पे बन सकता है। मैंने इसके पहले भी कहा था कि ट्वेंटी ट्वेंटी कोविड का क्रैश आया था, राइट। जिन लोगों ने होल्ड किया उस क्रैश में उनको पता है कि उनको रिजल्ट क्या मिले हैं। जिन्होंने डर के मारे बेच दिया उनको भी पता है, बट उनके पोर्टफोलियो में वो Stocks नहीं है, वो पछता रहे हैं। सो इसलिए कहना चाहूँगा, कोई भी किसी भी कंपनी में अगर आप जाते हो तो होल्ड करना सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। बिना होल्ड करके बड़ा पैसा यहाँ पे नहीं बनता है। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। अगेन कहना चाहूँगा, इन तीन से चार कंपनीज में ब्लाइंडली जाके निवेश नहीं करना है। मैं ऐसे मल्टीपल्स वीडियोस बनाते रहता हूँ आपके रिक्वायरमेंट के प्रति, पर इतना कह सकता हूँ कंपनीज में दम जरूर है। सो जरूर इनको आप चाहो तो स्टडी कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो की लिस्ट बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में बता देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे lectures मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our video. तब तक के लिए बाय बाय।